Hello guys, welcome to Chemboost again. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Alkanes एंड cycloalkanes का लेक्चर नंबर 15, जिसमें हम बेसिकली कवर करेंगे general physical properties and general chemical properties of cycloalkanes को। इनसे पहले वाले लेक्चर्स में हमने कवर किए हैं methods of synthesis of cycloalkanes को, और भी मेथड्स हैं जिनसे हम cycloalkanes को प्रिपेयर कर सकते हैं, उनमें से हमने काफ़ी मेथड्स यहाँ पर डिस्कस कर दिए हैं। बहुत ही मज़ेदार लेक्चर होने जा रहा है, तो चलिए लेक्चर को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आगे बढ़ने से पहले मैंने आपको पिछले लेक्चर में दो क्वेश्चंस दिए थे। अब देखिए हमारे पास यहाँ है गुटारिक एसिड, सब मैंने लिखवाया हुआ है। ये है हमारे पास one two three four five one five di carboxylic acid. तो जब हम इसे या तो हीट करेंगे एलोन या इसे डिस्टिल करेंगे विद एसिटिक एनहाइड्राइड, तो हमारे पास फॉर्मेशन होती है साइक्लिक एनहाइड्राइड्स की। इस केस में हमारे पास फॉर्मेशन होगी गुटारिक एनहाइड्राइड की, साथ में वाटर का मॉलिक्यूल निकल जाएगा। गुटारिक एनहाइड्राइड होगा हमारे पास C H two, C H two, C H two, C O, C O, O, साथ में हमारे पास निकल जाता है वाटर। ये हमारे पास बन गया गुटारिक एनहाइड्राइड। अब हमारे पास ये वाला कौन सा है, one two three four five six seven, one five sorry one seven dicarboxylic acid. तो हमारे पास जब हम इसे हीट करेंगे अलोन या डिस्टिल करेंगे विद एसिटिक एनहाइड्राइड, तो हमारे पास ये साइक्लिक कीटोन्स दे देंगे विद लो से मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, और साथ में वाटर निकल जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, तो हमारे पास साइक्लिक कीटोन बनेगा यहाँ पर C H two, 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 C double bond O, साथ में एक मॉलिक्यूल लॉस करेगा कार्बन डाइऑक्साइड का। ऑब्वियस सी बात है, देखिए यहाँ पर एक कार्बन कम हो रहा है, one two three four five six, यानी हमारे पास साइक्लोहेक्सेनोन की फॉर्मेशन हो रही है, साथ में वाटर। वहाँ पर भी जहाँ पर हमारे पास वन सिक्स डाइकार्बोक्सिलिक एसिड था, वहाँ पर भी कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूल लॉस होगा। नहीं लिखा तो लिख लेना, ऑब्वियस सी बात है, एक कार्बन लेस हो रहा है तो एक कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा ही। ये है हमारे पास साइक्लोहेक्सेनोन। तो ये तो हमारे पास हो गए पिछले लेक्चर के कुछ क्वेश्चंस जो हमने आपको करने के लिए दिए थे। आपके सभी के होपफुली ठीक हुए होंगे, नहीं हुए तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से सीख लीजिए, हमने सब कुछ आपको लिखवाया हुआ है, तो आप इसे नोट कर लीजिए। फिर हम चलते हैं हमारे मेन टॉपिक की तरफ।
तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम अंडरस्टैंड करेंगे general physical properties of cycloalkanes को। Physical properties बोले तो जैसे मेल्टिंग पॉइंट्स हो गए, बॉइलिंग पॉइंट्स हो गए और डेंसिटीज़ हो गए। अब देखिए हमारे पास कमाल की बात क्या है कि जो cycloalkanes हैं वो काफ़ी हद तक Alkanes को रिजेंबल करते हैं अपनी physical properties में, लेकिन उससे भी मज़ेदार बात क्या है कि जो cycloalkanes हैं उनके मेल्टिंग पॉइंट्स, बॉइलिंग पॉइंट्स और डेंसिटीज़ समवट ज़्यादा होते हैं as compare to melting points, boiling points and densities of alkanes. Question arise होता है कि आखिर ऐसा क्यों, तो ध्यान से सुनिए डियर। जब हमने Alkanes की physical properties को डिस्कस किया था तो वहाँ हमने देखा था कि जो Alkanes के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो जिगजैग मॉलिक्यूल्स होते हैं और ओसिलेट करते रहते हैं, जिस कारण वो क्रिस्टल लैटिस में अच्छे तरीके से फिट नहीं हो पाते। ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करें cycloalkanes के मॉलिक्यूल्स की तो वो ओसिलेशंस को ओवरकम कर लेते हैं और क्रिस्टल लैटिस में काफ़ी अच्छे तरीके से फिट हो जाते हैं, यानी वेल पैक हो जाते हैं। अब पैकिंग अच्छी होने के कारण जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होते हैं उनकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। अगर और स्पेसिफिकली बात करें तो van der Waals forces of attraction बढ़ जाते हैं। अब जब इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बढ़ गए तो ऑब्वियस सी बात है cycloalkanes में मेल्टिंग पॉइंट्स ज़्यादा होंगे as compare to melting points in corresponding alkanes. तो ये हमने डीप द ग्राउंड जाकर के देख लिया कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। सेकेंड प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं। Cycloalkanes have higher boiling points than the corresponding alkanes की हमारे पास जो cycloalkanes हैं उनके बॉइलिंग पॉइंट्स भी ज़्यादा होते हैं कॉरस्पॉन्डिंग Alkanes से। रीज़न क्या है कि cycloalkanes टाइटली हेल्ड होते हैं सॉल्यूशन में एज कंपेयर टू Alkanes की अगर हम बात करें। थर्ड प्रॉपर्टी पर चलते हैं। Cycloalkanes have higher densities than corresponding alkanes की जो cycloalkanes हैं उनकी डेंसिटीज ज़्यादा होती है as compare to corresponding alkanes. अब देखिए डियर, ये पॉइंट फर्स्ट से रिलेटेड है। अब आप कहेंगे कि सर कैसे? देखिए हमारे पास फर्स्ट पॉइंट में हमने कहा था कि जो cycloalkanes के मॉलिक्यूल हैं वो वेल पैक्ड होते हैं एज कंपेयर टू Alkanes. अब जितनी अच्छी पैकिंग होगी ऑब्वियस सी बात है उतनी ज़्यादा डेंसिटीज़ होगी। क्यों? क्योंकि हमारे पास डियर डेंसिटी क्या होते हैं, मास पर यूनिट वॉल्यूम। अब देखिए हमारे पास अगर हम बात करें Alkanes की तो देखिए वहाँ पर अच्छे तरीके से पैकिंग नहीं होती, लेकिन cycloalkanes में पैकिंग ज़्यादा होती है, मतलब जो वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया गया है cycloalkanes में वो कम हो गया क्योंकि पैकिंग अच्छी तरीके से हो गई, वॉल्यूम कम हो गया तो डेंसिटी अपने आप ज़्यादा हो गई। और Alkanes की अगर हम बात करें तो पैकिंग अच्छी नहीं हो पाती, मतलब स्पेस ज़्यादा ऑक्यूपाई रहता है उनके केस में, यानी वॉल्यूम ज़्यादा ऑक्यूपाई रहता है अब ये ज़्यादा हो गया तो डेंसिटी अपने आप कम हो गई। तो यही बात यहाँ पर लिखी गई है कि जो cycloalkanes हैं उनकी डेंसिटीज ज़्यादा होती है as compare to corresponding alkanes. Deep the ground हमने आपको बता दिया कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। उसके बाद हम चलते हैं फोर्थ पॉइंट पर। Cycloalkanes are also non-polar molecules like alkanes and hence soluble in non-polar solvent, example carbon tetrachloride and etc. अब ऑब्वियस सी बात है, हमें पता है डिसॉल्व होने का क्या फंडा है, लाइक डिसॉल्व्स लाइक, मतलब जो पोलर है पोलर में डिसॉल्व होगा, नॉन पोलर है नॉन पोलर में डिसॉल्व होगा। अब cycloalkanes के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स हैं Alkanes की तरह, तो ये किसमें डिसॉल्व होंगे, नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में ही तो होंगे, और इनसॉल्यूबल होंगे पोलर सॉल्वेंट्स में, जैसे कि वाटर हो गया और अल्कोहल्स हो गया। तो ये थी basic physical properties of cycloalkanes, जिसको मैंने आपको काफ़ी डीप द ग्राउंड जाकर समझाने की कोशिश की है। तो आप फटाफट से इन्हें नोट करें, फिर हम डिस्कस करते हैं जनरल फिजिक। तो आप फटाफट से, तो आप फटाफट से तो आप इन general physical properties को नोट करें, फिर हम चलते हैं general chemical properties की तरफ। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करते हैं general chemical properties of cycloalkanes को, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस को। बेसिकली ध्यान से सुनिएगा, जब हम cycloalkanes को ट्रीट करते हैं हैलोजन एटम्स के साथ in the presence of light at room temperature, या फिर हम उसे हीट करते हैं in the range of temperature 525 to 575 kelvin in dark, I repeat, जब हम cycloalkanes को ट्रीट करते हैं हैलोजन एटम्स के साथ, या तो presence of light at room temperature या फिर उसे हम हीट करेंगे in the temperature of range 525 to 575 kelvin in the dark, तो हमारे पास जो cycloalkanes हैं वो फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस दिखाते हैं। वो किस तरीके से, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम साइक्लोप्रोपेन को ट्रीट कर रहे हैं सी एल टू के साथ, in the presence of light है तो हम रूम टेम्परेचर पर कर रहे हैं, तो हमारे पास यहाँ पर फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी और हमारे पास प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, C H two, C H two, C H, C L plus साथ में निकल जाएगा एच सी एल। ये हमारे पास बन गया क्लोरोसाइक्लोप्रोपेन। लिख देते हैं यहाँ पर क्लोरोसाइक्लोप्रोपेन। इसी तरीके से जब हम साइक्लोब्यूटेन को कर रहे हैं बी आर टू के साथ in the presence of light, तो हमारे पास फॉर्मेशन हो जाएगी C H two, C H two, C H two, C H B R, साथ में क्या निकल जाएगा एच बी आर। ये हमारे पास बन गया ब्रोमोसाइक्लोब्यूटेन। लिख देते हैं ब्रोमो साइक्लोब्यूटेन। इसी तरीके से जब हम साइक्लोपेंटेन को ट्रीट कर रहे हैं बी आर टू के साथ, लेकिन यहाँ पर हम उसे हीट कर रहे हैं at temperature of five seventy five kelvin, या हम क्या कर सकते थे कि in the presence of light at room temperature, otherwise हम उसे हीट करते हैं डार्क में at temperature in the range 525 to 575 kelvin. तो हमारे पास यहाँ पर फॉर्मेशन हो जाएगी C H two, C H two, C H, B R, C H two, C H two, और ये हमारे पास फॉर्मेशन हो गई ब्रोमोसाइक्लोपेंटेन के, और साथ में क्या निकल जाएगा dear, very nice, H B R, ये हमारे पास बन गया ब्रोमोसाइक्लोपेंटेन। तो ये हमारे पास थी सबसे पहले फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, आप इन्हें नोट कर लीजिए। फिर हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी की तरफ। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, सेकंड हम देखेंगे एडिशन रिएक्शंस को। उससे पहले मैं आपके साथ थोड़ी नॉलेज शेयर करना चाहूँगा। क्या आपको पता है कि हमारे पास जो cycloalkanes हैं उनका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N, और यही हमारे पास जनरल फॉर्मूला होता है एल्कीन्स का। तो कायदे से तो क्या होना चाहिए था, अपनी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में cycloalkanes को रिजेंबल करना चाहिए था एल्कीन्स को, लेकिन इनका साइक्लिक स्ट्रक्चर होने के कारण cycloalkanes Alkanes को रिजेंबल करते हैं अपनी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में। लेकिन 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 साइक्लोप्रोपेन और साइक्लोब्यूटेन के केस में ये एल्कीन्स को भी रिजेंबल करते हैं। क्यों? क्योंकि जो साइक्लोप्रोपेन और साइक्लोब्यूटेन होते हैं वो ज़्यादा स्टेबल नहीं रहते, उनकी कोशिश रहती है कि फटाफट से रिंग की क्लीवेज की जाए और एडिशन प्रोडक्ट बनाया जाए। तो हमारे पास साइक्लोप्रोपेन और साइक्लोब्यूटेन हमारे पास एल्कीन्स को भी रिजेंबल करते हैं अपनी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में, तभी हमारे पास ये एडिशन रिएक्शंस दिखा पा रहे हैं। अब हम देखते हैं कि इनका प्रोडक्ट हमारे पास क्या-क्या होता है। सबसे पहले जब हम साइक्लोप्रोपेन को ट्रीट करते हैं C L two in F E C L three के साथ, तो हमारे पास बनता है वन थ्री डाइक्लोरोप्रोपेन। किस तरीके से, आइए देखते हैं। यहाँ पर बन जाएगा सी एच टू, रिंग की क्लीवेज हो जाएगी, हमने पहले ही बता दिया। ये बन जाएगा C H two C L C H two C L. क्या बन गया, मैं साइड में लिख रहा हूँ इसका I U P A C name. ये बन गया वन टू थ्री, यानी वन थ्री डाई क्लोरो इसी तरीके से जब हम साइक्लोप्रोपेन को ट्रीट करेंगे B R two in F E B R three तो हमारे पास बन जाएगा वन थ्री डाई ब्रोमोप्रोपेन, जैसे कि ऊपर डाइक्लोरो बना है, यानी C H two, C H two, इसे ठीक तरीके से लिख लीजिए, C H two C L, C H two B R, ring की क्लीवेज हो गई और हमारे पास एडिशन प्रोडक्ट बन गया। ये भी क्या बन गया, वन थ्री डाइब्रोमोप्रोपेन लिख लीजिएगा। लेकिन जब हम अलोन एच बी आर के साथ ट्रीट करते हैं तो हमारे पास एन प्रोपाइल ब्रोमाइड की फॉर्मेशन होती है, यानी C H three, C H two, C H two B R. ये क्या है हमारे पास, एन प्रोपाइल ब्रोमाइड लिख देते हैं, एन यानी नॉर्मल प्रोपाइल ब्रोमाइड। इसी तरीके से जब हम साइक्लोप्रोपेन की हाइड्रोजनेशन करते हैं in presence of nickel at 353 kelvin तो हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है प्रोपेन की, यानी C H two, C, C H three, C H two, C H three. ये हमारे पास क्या बन गया, प्रोपेन। तो ये तो बात हो गई साइक्लोप्रोपेन की। अगर हम इन दोनों में कंपेयर करें, यानी साइक्लोब्यूटेन और साइक्लोप्रोपेन में, तो साइक्लोप्रोपेन ज़्यादा रिएक्टिव होता है, इसकी रिंग ज़्यादा स्टेबल नहीं होती, इसकी कोशिश रहती है फटाफट से रिंग को क्लीवेज किया जाए और एडिशन प्रोडक्ट बनाया जाए। लेकिन साइक्लोब्यूटेन लेस रिएक्टिव होता है साइक्लोप्रोपेन से, तो इसी करके हमारे पास ही ऑर्डिनरी कंडीशंस में एडिशन रिएक्शंस नहीं दिखाता, हमें हाइड्रोजनेशन करनी पड़ती है in presence of nickel at high temperature, और वो होता है 353 केल्विन। तो हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है एन ब्यूटेन की, यानी C S three, C H two, C H two, C S three. बहुत ही मज़ेदार टॉपिक, ये बन गया हमारे पास एन ब्यूटेन। तो आप इसे नोट कर लीजिए, जो ज्ञान मैंने आपको यहाँ पर दिया था मैं आपको नोट की फॉर्म में लिखवाता हूँ, आप पहले इसे नोट कीजिए। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब नोट बना करके लिखिएगा, जो कि मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन कर दिया है। मैं एक बार रीड कर देता हूँ, फिर एक्सप्लेन कर दूंगा एक बार। क्या है note? Cyclopropane is the most reactive of all the cycloalkanes and undergoes many addition reactions through ring cleavage. कि हमारे पास सभी cycloalkanes में साइक्लोप्रोपेन मोस्ट रिएक्टिव है। क्यों है? क्योंकि इसकी रिंग स्टेबल नहीं होती ज़्यादा, इसकी कोशिश रहती है कि रिंग को क्लीवेज किया जाए और एडिशन रिएक्शन दिखाई जाए। यही बात यहाँ लिखी है। उसके बाद cyclobutane is less reactive than cyclopropane and undergoes only addition of hydrogen. अब देखिए, हमने देखा था कि साइक्लोब्यूटेन की रिंग भी ज़्यादा स्टेबल नहीं होती, लेकिन ये लेस रिएक्टिव होता है एज कंपेयर टू साइक्लोप्रोपेन, और यहाँ पर ऑर्डिनरी कंडीशंस में एडिशन रिएक्शंस नहीं होती, हमें हाइड्रोजनेशन करनी पड़ती है एट हाई टेम्परेचर।
While rest of the cycloalkanes are unreactive and do not form addition products कि हमारे पास बाकी के जो cycloalkanes बचे वो एडिशन प्रोडक्ट्स नहीं देते बल्कि Alkanes की तरह सब्स्टिट्यूशन प्रोडक्ट्स देते हैं, जैसा कि हम पहले देख चुके हैं। यही बात हमने यहाँ लिखी है, instead like alkanes they yield substitution products, क्योंकि इनका बेस क्या है कि हमारे पास जो जनरल फॉर्मूला होता है cycloalkanes का वो होता है सी एन एच टू एन। अब ये तो एल्कीन का भी जनरल फॉर्मूला है, मतलब एल्कीन को रिजेंबल करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं, क्योंकि हमारे पास जो cycloalkanes हैं साइक्लिक होने के कारण ये Alkanes को काफ़ी क्लोजली रिजेंबल करते हैं अपनी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में। लेकिन साइक्लोप्रोपेन और साइक्लोब्यूटेन की बात करें तो इनकी रिंग ज़्यादा स्टेबल नहीं होती, कोशिश रहती है कि क्लीवेज की जाए और एडिशन प्रोडक्ट दिखाया जाए, यानी ये रिजेंबल Alkenes को भी करते हैं इन देयर केमिकल बिहेवियर। तो it is all about today. एक बार हर लेक्चर की तरह समराइज करते हैं हमने क्या-क्या किया। सबसे पहले हमने स्टडी की general physical properties of cycloalkanes compare किया साथ साथ Alkanes की physical properties के साथ। उसके बाद हमने देखी chemical properties cycloalkanes की, बहुत अच्छे तरीके से समझने की कोशिश की कि Alkanes और Alkenes को कैसे कैसे रिजेंबल करते हैं। देन हमने नोट की फॉर्म में देखा कि कौन सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है, कौन एडिशन रिएक्शन दिखाता है और कौन सब्स्टिट्यूशन प्रोडक्ट्स देते हैं। होपफुली lectures आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल हो रहे होंगे। आप अपनी फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें और इन lectures को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इन lectures का बेनिफिट मिल सके। तो चलिए till next video, keep learning, keep growing.